फ्रेंड्स, मैं तारा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज एक डिज़ाइन लेके आई हूँ बिगनर के लिए कह लीजिए, चाहे आप बिगनर हैं, आपको डिज़ाइन डालना नहीं आता तो आप भी इस डिज़ाइन को डाल सकते हैं और बहुत ही सुंदर और इजी बनने वाला डिज़ाइन है। लेडीज़ स्वेटर में, जेंट्स स्वेटर में या बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में आप इस डिज़ाइन को डाल सकते हैं और बहुत ही सिंपल दिखने वाला और बहुत आसान बनने वाला डिज़ाइन है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो फंदे लेने पड़ेंगे आपको, वो आपको बारह प्लस बारह प्लस बारह और लास्ट में आपको आठ फंदे लेने पड़ेंगे। बा किसी भी प्रोजेक्ट में डालना चाहेंगे तो बारह बारह प्लस करते जाइए और लास्ट में आठ फंदे आने चाहिए। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। और देखिए, बॉर्डर के बाद सबसे पहली सिलाई आपकी कैसी होगी, तो सबसे पहला एज ए स्टिच फंदा आप बनाइए चाहे उतारिए, वो मैं उतार लूँगी क्योंकि मैं हर सिलाई में उतारती हूँ। तो पहला फंदा उतार लेंगे और अगले छः फंदे मैं सीधे बनाऊंगी। तो यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू होता है। एज ए स्टिच के बाद आपने छः फंदे सीधे बनाने हैं और सात फंदे हमारे बनाने के बाद अब हमने धागा आगे करना है और छः फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। यहाँ पे छः फंदे आप उल्टे उल्टे बनाएंगे और आपने यही रिपीट करते जाना है। छः फंदे सीधे और छः फंदे उल्टे, तीन चार पाँच और एक छः। तो छः के बाद धागा आगे कर लेंगे। अब छः फंदे उल्टे बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। अब देखिए, लास्ट में भी हमने यहाँ पे सात फंदे सीधे बनाने हैं। सात फंदे सीधे बनाने के बाद यहाँ पे आपके दोनों तरफ सात सात फंदे स्टार्टिंग में और एंडिंग में आपके सीधे आ जाएंगे। तो इस
सिलाई हमारी पूरी उल्टी सिलाई है। उल्टी तरफ से आपने कुछ नहीं करना, उल्टी तरफ से आपने उल्टा उल्टा बनाते जाना है। इस तरह से उल्टा उल्टा बना लेंगे। देखिए अब हमारी तीसरी सिलाई, तीसरी सिलाई भी हमने सेम ऐसे ही निकालनी है। पहला फंदा उतार लेंगे और अगले छः फंदे हमने एक दो तीन चार पाँच छः, तो अगले छः फंदे हमने सीधे बनाए और अगले छः फंदे उल्टे बनाए। तो हमने यही सिलाइयाँ छः बार रिपीट करनी है, मतलब छः सिलाइयाँ हमने ये डालनी है। अब हमारी तीसरी सिलाई है, छः फंदे उल्टे, छः फंदे सीधे, दो तीन चार पाँच छः, धागा आगे, एक दो
तीन, चार, पाँच, छः। तो इस तरीके से छः छः फंदे आपने ये छः बार आपने इसी तरह करने हैं, लेकिन उल्टी सिलाई में आपने उल्टा बुनना है। देखिए मेरी यहाँ पे छः सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। छः सिलाइयों में हमने देखिए इस तरह के लुक में आएगा। यहाँ पे देख लीजिए, ये देखिए, ये देखिए, तो हमारे उल्टे उल्टे ये दो बार आए और सीधे सीधे तीन बार आए। अब देखिए हमने क्या करना है, पहला फंदा उतार लेंगे ऐसे और ये तीन फंदे उतार लेंगे, मतलब चार फंदे हमने उतार लिए। अब अगले तीन हैं जो, जो ये वाले तीन हैं और ये वाले लास्ट वाले तीन हैं, तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पहले वाले तीन हैं इनको हमने इस सिलाई में ले लेना है और पिछले तीन वालों को हमने आगे सिलाई में डाल लेना है। मतलब हमने जैसे हम वो बनाते हैं, ये देखिए, अब हम पिछले तीन फंदों को पहले बना लेंगे। एक, एक तो हमारा एज स्टिच वाला है, दो और तीन, तो हमारे एज स्टिच वाला हम छोड़ देंगे गिनना, बाकी तीन हमने बना लिए। अगले तीन को भी हमने ऐसे ही बना लेना है, बनाया और ये लास्ट वाला भी बना लिया। देखिए इस तरह से धागा अपनी तरफ करेंगे और दो सॉरी ये फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे, जो छः फंदे हैं हमारे। ये देखिए छः फंदों को उल्टा उल्टा बनाया। अब देखिए अगले इन फंदों को भी तीन फंदों को उतार लेंगे और अगले तीन फंदों को भी छः फंदों को उतार लेंगे और जो अगले फंदे हैं इनको हमने इस सिलाई में उतार लेना है और पिछले फंदों को हमने पीछे की तरफ से आगे सिलाई में डाल लेंगे और इनको हम पहले बुनेंगे एक एक करके। ये देखिए इस तरह से एक, दो और पिछले वाले तीन फंदे बुन लिए। अब हमने ये बुन लेने हैं, तो ये हमारे छः फंदे हो गए। अब धागा आगे करके उल्टे फंदों को उल्टा ही बुनेंगे, जो हमारे छः फंदे हैं। धागा पीछे करेंगे और अब देखिए इन सात फंदों में से छः फंदे ले लेंगे, क्योंकि एक तो हमारा एज स्टिच फंदा है, इनको ले लेंगे। और अब ये आगे वाले तीन फंदे हम इस सिलाई में ले लेंगे, उतार लेंगे और पीछे वाले इस तरफ से इनको आगे डाल लेंगे। डिज़ाइन बहुत ही इजी है, थोड़ा सा जब हम इनको फंदों को पलटेंगे थोड़ा सा ध्यान देना है बस। तो ये देखिए हमने एक एक करके छः फंदों को बना लेना है। लेकिन जो तीन पिछले थे उनको पहले बनाएँगे, जो पहले थे उनको बाद में बनाएँगे। ये हमारे छः फंदे बन गए और एज ए स्टिच को भी हम सीधा रख लेंगे। अब देखिए इस तरह से लुक में आ रहा है। अब देखिए हमने क्या करना है, अब उल्टी सिलाई उल्टी बनाएँगे पूरी, जो फंदे जैसे हैं पूरे उल्टे उल्टे बना लेंगे। अब देखिए आठ सिलाइयों में हमारा डिज़ाइन यहाँ तक बन गया। अब थोड़ा सा हमने इसको टर्न करना है। टर्न कैसे करना है, पहला फंदा उतार लेंगे। अब जो हमारे सीधे फंदे थे स्टार्टिंग में उनको हम उल्टा करेंगे। बस इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान देना है। इन छः फंदों को अब हमने उल्टा उल्टा बनाना है। देखिए ये एज स्टिच को छोड़ के छः फंदे उल्टे धागा पीछे और जो उल्टे हैं उनके ऊपर हमने सीधे बनाने हैं। तो इसी तरह आपने इनको भी छः सिलाइयाँ आपने इसी तरीके से बनानी है, लेकिन उल्टी सिलाई में आपने उल्टे बनाने हैं इनको। उल्टी सिलाई में उल्टा बनाएँगे, सीधे के ऊपर उल्टा, उल्टे के ऊपर सीधे। तो अब हमारे लास्ट में भी उल्टे ही आएँगे क्योंकि स्टार्टिंग में उल्टे आए हैं। और सीधे के ऊपर, सॉरी उल्टे के ऊपर सीधे छः फंदे। ये देखिए छः फंदे और लास्ट में हमारे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक एज ए स्टिच फंदा। तो देखिए इस तरह से थोड़ा टर्न हो जाएगा डिज़ाइन। तो अब मैं इसकी छः सिलाइयाँ निकाल लेती हूँ। उल्टी तरफ से उल्टा बनाना है सिर्फ आपने, और बाकी सिलाइयाँ वैसे ही बनानी है सीधी तरफ से। तो छः सिलाइयाँ निकाल के फिर दिखाती हूँ। देखिए चौदहवीं सिलाई हमारी उल्टी है तो उसको भी उल्टा उल्टा बना रहे हैं हम। और उल्टी तरफ से इसमें कोई भी डिज़ाइन नहीं है, उल्टी तरफ से आपने इसको उल्टा उल्टा बनाना है। देखिए अब चौदह सिलाइयों में आपका डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिखाई देगा। ये देखिए, अब देखिए हमने पंद्रहवीं सिलाई में क्या करना है। पंद्रहवीं सिलाई में हमने पहला फंदा उतार लिया, जो उल्टे फंदे हैं हमारे उल्टे बुन लेंगे उनको छः, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो छः फंदे उल्टे बुन लिए और एक एज स्टिच वाला है। अब धागा पीछे करेंगे, देखिए छः फंदे सीधे हैं तो इनमें से हमने पहले तीन फंदों को उतारा, फिर अगले तीन फंदों को, छः फंदों को उतार लिया। अब ये पहले तीन फंदों को इस सिलाई में ले लेंगे। ये देखिए सेम वही रिपीट करना है जो आपने वहाँ पे सातवीं सिलाई में रिपीट किया है।
तीन फंदे हमने बुन लेने हैं सीधे और ये फंदे भी हमने बुन लेने हैं। मतलब छः फंदे बुनने हैं, लेकिन आपने टर्न करके बुनने हैं ये। ये थोड़ा सा फंदा मेरा निकल गया था। अब देखिए इस तरह से हमने छः फंदे बुन लिए, लेकिन हमने इसको पीछे वाले को आगे कर लिया, आगे वाले को पीछे कर लिया। तो उसके बाद हमने फिर छः फंदों को उल्टा उल्टा बना लिया, उल्टे फंदों को उल्टा, और इनमें से हमने छः को देखिए, इन छः में से जो लास्ट के तीन हैं उनको हमने पहले बुनना है, लेकिन पहले हमने अगले वाले फंदे उतारने और पिछले वाले तीन फंदों को पीछे की तरफ से लाएंगे और आगे सिलाई में डाल के और इनको फिर बुनेंगे सीधा सीधा। और अब हमने ये छः फंदे ही बुन देने हैं और लास्ट में हमारे छः फंदे उल्टे हैं, उनको उल्टा बुनेंगे, एज स्टिच वाले फंदे को सीधा बुनेंगे। अब उल्टी सिलाई उल्टी बनाएंगे पूरी। तो हमारी लास्ट में सिलाई सोलहवीं सिलाई है जो हमारी उल्टी उल्टी डल जाएगी। तो डिज़ाइन बहुत ही सुंदर बन के आया है। एक बार मैं आपको सीधा करके दिखाती हूँ। तो देख लीजिए इस तरह के लुक में डिज़ाइन आएगा। और देखिए बहुत ही प्यारा बना है और बहुत ही इजी डिज़ाइन है और लुक भी बहुत बढ़िया आता है। आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसको डाल सकते हैं। बस आपने आठ सिलाइयों के बाद जब सीधों के ऊपर उल्टे डालने हैं, उल्टों के ऊपर सीधे डालने हैं और हर सातवीं सिलाई में आपने इसको टर्न करना है। सीधे फंदों को जो पीछे के तीन हैं वो आगे कर लेने हैं और जो आगे के हैं उसको पीछे कर लेना है। तो देखिए ऐसे लुक में आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.